हेलो दोस्त, इस वीडियो में हम बताएंगे एकड़ के बारे में। और आप लोग जानते होंगे जब ज़मीन का कोई भी कागजात ऑनलाइन या ऑफलाइन जब आप निकलवाते हैं तो उसमें आपको एकड़ और डिसमिल में ज़मीन लिखा होता है, तो उस चीज़ को बहुत व्यक्ति नहीं जानते हैं, ठीक है। तो वही चीज़ को समझाने के लिए ये वीडियो हम बना रहे हैं। जो भी व्यक्ति इस चीज़ में यानी एकड़ के बारे में नहीं जानते हैं उसको यहाँ पे एकड़ के बारे में एक ही चीज़ नहीं, कई यूनिट में और कई चीज़ आपको जानने को मिलेगा, इसलिए इस वीडियो में बने रहिए, ठीक है। और आपको बता दें अभी जो वीडियो में जो हम बताएंगे, ठीक है, अगर आप कंसस स्टूडेंट हैं, कहीं ट्रेनिंग वगैरह ले रहे हैं या यहाँ ले रहे हैं या कहीं और ले रहे हैं, या आप चाहते हैं इस मान को याद रखें, या तो आप दो काम कर सकते हैं, या तो स्क्रीनशॉट ले लेंगे जब हम आपको यहाँ पे बताएंगे, या आप क्या करेंगे उसको नोट डाउन कर लेंगे, यानी नोट कर लेंगे अपने कॉपी में जहाँ पे याद रखने योग्य चीज़ हो। क्योंकि ये एक ऐसा चीज़ है कि बहुत सारे व्यक्ति, ठीक है, बहुत सारे व्यक्ति जानते नहीं, ठीक है। और इस चीज़ के कारण आप कहीं भी अगर मान के चलिए आप स्क्वायर फीट में जानते हैं, गज में नहीं जानते, तो गज में मान के चलिए आपको बोल देगा कि इतना गज बराबर कितना एकड़ होता है, तो फिर वहाँ पे आपको कंफ्यूज हो जाते हैं। इसलिए आपको ये मान याद रहना चाहिए, क्योंकि आप गूगल सर्च करेंगे या कोई भी सर्च करेंगे तो आपको पूरा यूनिट जो अभी हम लिखेंगे यहाँ पे आपको कहीं दिखने को मिलेगा नहीं, ठीक है। मिलेगा तो बहुत परेशानी से मिलेगा, इसलिए आप इस वीडियो में हर एक चीज़ आपको एक ही वीडियो में मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए एकड़, तो समझे, सबसे पहले लिखेंगे एक एकड़, एक एकड़, एक एकड़ में कितना, कितना जमीन होता है, एक एकड़ में कितना जमीन होता है, ठीक है। तो ये हम लोग का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का पहला, देखिए सबसे पहले एकड़, एकड़ के बारे में जानेंगे स्क्वायर फीट में। तो बहुत व्यक्ति जानते भी होंगे और बहुत व्यक्ति नहीं भी जानते होंगे। अगर यहाँ पे स्क्वायर फीट में जानते होंगे तो बहुत सारे यूनिट है, ठीक है, कि एक एकड़ में कितने डेग होते हैं, एक एकड़ में कितना, मतलब एक एकड़ में कितना स्क्वायर डेग है तो होते हैं, एक एकड़ में कितना स्क्वायर हाथ होते हैं, एक एकड़ में स्क्वायर कितना स्क्वायर गज होते हैं, और एक एकड़ में कितना स्क्वायर कड़ी होते हैं। सारा चीज़ आपको इस वीडियो में, इतना ही नहीं, करीब करीब छः यूनिट आपको देखने को मिलेगा। देखिए हम सिस्टम से लिखते हैं और आप लोग उस चीज़ को देखते रहिए, ठीक है, और उस चीज़ को नोट करते चलिए। देखिए देखिए तैतालीस हजार पाँच सौ साठ स्क्वायर फीट, क्या स्क्वायर फीट बराबर एक एकड़, एक एकड़, एकड़ हम शॉर्ट फॉर्म में लिख देते हैं, ठीक है, एक एकड़, ठीक है। और देखिए यहाँ पे चालीस एक, देखिए चार हजार चालीस स्क्वायर, चार हजार चालीस स्क्वायर मीटर बराबर, मीटर बराबर एक एकड़ होता है, ठीक है, एक एकड़ होता है। और देखिए चार हजार आठ सौ चालीस, चार हजार आठ सौ चालीस स्क्वायर गज, गज को हम यार्ड स्टिक भी बोलते हैं, ठीक है, गज, तो गज हम हिंदी में लिख देते हैं, अच्छा लगा आपको, ठीक है, गज यानी चार हजार आठ सौ चालीस स्क्वायर गज बराबर एक एकड़, ठीक है, एक एकड़, इतना समझ गए। और देखिए यहाँ पे ये आपको <clears throat> फीट, स्क्वायर फीट में जानकारी लग गया, स्क्वायर मीटर में, स्क्वायर गज में। ये मुख्य चीज़ जो है ना आपको ज़्यादातर ज़मीन में ज़्यादा व्यक्ति जानते भी रहते हैं और ये चीज़ का यूज भी करते रहते हैं, लेकिन अभी जो लिखाएंगे बहुत सारे व्यक्ति जानते भी नहीं है, बहुत कम व्यक्ति जानते हैं और बहुत कम व्यक्ति इस चीज़ को यूज भी करते हैं। देखिए ये देखिए एक एकड़ में, देखिए एक एकड़ में, एक एकड़ में एक लाख, एक एकड़ में एक लाख स्क्वायर करी होता है, क्या स्क्वायर करी होता है एक एकड़, तो एक एकड़ बराबर एक लाख स्क्वायर करी, ठीक है। और उसके बाद एक एकड़ में, ठीक है, एक सौ, सॉरी देखिए एक एकड़ में उन्नीस हजार तीन सौ साठ स्क्वायर हाथ होता है, ठीक है, हाथ हैंड, ठीक है। और ये तो बहुत कम व्यक्ति जानते हैं और बहुत व्यक्ति को तो, तो ये, ये समझिए अस्सी परसेंट से नब्बे परसेंट आदमी नहीं जानते हैं क्या ये एक एकड़ का मान स्क्वायर डेग में, ठीक है। यहाँ पे देखिए देखिए एक एकड़ में पा-, पाँच हज़ार सात सौ साठ, पाँच हज़ार सात सौ साठ स्क्वायर डेग होता है, स्क्वायर डेग होता है, ठीक है। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः यूनिट में आप यहाँ पे क्या एकड़ का मान देखें। थोड़ा आप लोग अभी वीडियो ख़त्म नहीं हुआ, थोड़ा वेट कीजिए, ठीक है। कुछ कुछ मुख्य चीज़ को समझ लीजिए जिससे आपको आसानी होगा। यहाँ पे देखिए एक एकड़ में हम क्या बताएं, एक एकड़ का मान हम स्क्वायर मतलब स्क्वायर में जो भी होता है वो, ठीक है। अब यही चीज़ को, इतना ही चीज़ को आप जो है अगर कट्ठा में चेंज करना चाहेंगे तो आप स्क्वायर फीट में जो भी एक कट्ठा का मान होता है जितनी हाथ की लगी से आप चेंज कर सकते हैं। अगर एक कट्ठा का मान स्क्वायर मीटर में पता है तो आप चेंज कर सकते हैं, और एक कट्ठा का मान अगर स्क्वायर गज में पता है तो आप चेंज कर सकते हैं, और करीब में पता है तो चेंज कर सकते हैं। और अगर डेग में एक कट्ठा का मान स्क्वायर डेग में पता है तो आप कर सकते हैं, और स्क्वायर हैंड हाथ में पता है तो कर सकते हैं। तो ये आप कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये कोई इस प्रकार डेग नहीं, यहाँ पे हम एकड़ लिखना छोड़ दिए हैं, एकड़ लिख देते हैं और यहाँ पे एकड़, ठीक है। तो ये जो है एक एकड़ का मान है, कितना, एक एकड़ का मान। और देखिए गौर कीजिएगा आप, यहाँ पे जो है ना, ठीक है, यहाँ पे जो है एक एकड़ में 100 डिसमिल होता है, वो हम नहीं लिखे, ठीक है। एक एकड़ में 100 डिसमिल होता है क्या, यहाँ पे देखिए, वो भी यहाँ पे देख लीजिएगा थोड़ा। एक एकड़ बराबर, एक एकड़ बराबर 100 डिसमिल, ठीक है। तो डिसमिल हम इसलिए नहीं लिखे हैं क्योंकि ये डिसमिल में है, ठीक है, लेकिन हम यहाँ पे स्क्वायर, स्क्वायर में बता रहे थे, ठीक है। तो डिसमिल भी एरिया ही है, वो भी स्क्वायर में ही निकलता है, लेकिन डिसमिल को हम नहीं लिखे थे। लेकिन बहुत व्यक्ति हो सकते हैं कमेंट करें, बताएंगे सर आप हमको डिसमिल में नहीं बताएं, तो डिसमिल में भी यहाँ पे लिख दिए, एक एकड़ में 100 डिसमिल होता है, यानी 100 डिसमिल बराबर, ठीक है, 100 डिसमिल बराबर एक एकड़, क्या एक सौ डिसमिल, एक सौ डिसमिल बराबर एक एकड़, ठीक है। तो ये एक नॉर्मल सा मूल्य, मूल्य मतलब एकड़ का अलग-अलग यूनिट में मान है, आप 7 यूनिट में बता दिए। डिसमिल में देखिए, डिसमिल में, फीट में, मीटर में, गज में, कड़ी में, हाथ में, डेक में, ठीक है, 7 यूनिट में, 6 इधर और 1 इधर, 7 में बता दिए, ठीक है। और ये सभी मान यूज किया जाता है, जैसे अलग-अलग अलग ही चलता है, जैसे बहुत सारा चीज़ें चलता है, जैसे कनमा है, ठीक है, धूर में चेंज करना है, कन-, कनमा में चेंज करना है, या जो भी चीज़ में आपको चेंज करना है, अलग अलग एरिया। ऑल इंडिया का बात करें, ऑल इंडिया कहीं से भी है, जहाँ कनाल चलता है, पंजाब वगैरह में एकड़ कनाल वगैरह चलता है, तो आप वहाँ भी अगर कोई भी एरिया का हो तो यहाँ इसको चेंज कर सकते हैं। और आपको बता दें, यहाँ पे जो प्रशिक्षण लेते हैं ऑल इंडिया लेवल का, ये नहीं कि ये बिहार से ट्रेनिंग हो रहा है, अमीन ट्रेनिंग सेंटर मधुबनी से, ठीक है। तो आपको मधुबनी का ही प्रॉपर नॉलेज मिलेगा, ऑल इंडिया, चाहे आप झारखंड से हैं, यूपी से हैं, कहीं से भी हैं, ठीक है। आप यहाँ से कोर्स वगैरह करते हैं तो हर एक मतलब पूरे ऑल इंडिया लेवल पे आपको ट्रेनिंग यहाँ पे मिलता है। ऑल इंडिया में कहीं भी जाके आप मैच कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप करना चाहते हैं ऑनलाइन या ऑफलाइन ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, ऑफलाइन में आके यहाँ रह के लेना चाहते हैं तो यहाँ रह के भी ले सकते हैं, लॉज की सारी सुविधा है। और ऑनलाइन घर बैठे ऐप्स के माध्यम से ले सकते हैं। अपना ट्रेनिंग सेंटर आप प्ले स्टोर पे सर्च कीजिएगा, ठीक है, Kishor Amin Training, तो आपको अपना ऐप्स दिखने को मिल जाएगा। तो ऐप्स पे भी हाँ वहाँ पे आपको लाइव क्लास चलता है। और ऐसे भी जो है आप अगर क्लास ऑफलाइन में करना चाहेंगे तो यहाँ फुल फैसिलिटी है, आइए कीजिए, देखिए, समझिए। और ये ट्रेनिंग सेंटर आपको गवर्नमेंट के पोर्टल पे ऑनलाइन शो करती है। और अभी तक पूरे बिहार में और पूरे झारखंड में गवर्नमेंट अपनी वेबसाइट पे जो दिखलाएगी ट्रेनिंग सेंटर को, वो अभी तक कोई है तो सिर्फ और सिर्फ ये मधुबनी डिस्ट्रिक्ट का ट्रेनिंग सेंटर है, ठीक है। जो जिसको आप अमीन ट्रेनिंग कॉलेज के नाम से भी जानते हैं, Amin training Madhubani के नाम से भी जानते हैं और इस चैनल के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, और मेरे नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो अगर आप करना चाहते हो तो जो स्क्रीन पे जो नंबर फ्लैश हो रहा है उस नंबर पे कॉल कीजिए और इंक्वायरी कीजिए कि आखिर यहाँ पे क्या कैसे प्रोसेस है, क्या करना पड़ता है, क्या चार्ज लगता है, सारा डिटेल्स आपको इस नंबर पे मिलेगा। इस नंबर पे आप कॉल कीजिए और फुल डिटेल्स जानकारी लीजिए। और विशेष जानने के लिए आप डिस्क्रिप्शन भी चेक कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, तंदुरुस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए। जय हिंद।